Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे youtube चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, मुझसे काफ़ी सारे लोगों ने एक क्वेश्चन पूछा है कि सर मेरे youtube चैनल पे मुझे कम्युनिटी टैब तो मिल गया है, लेकिन अभी तक मुझे इमेज पोल करना नहीं आता। तो फ्रेंड्स, मैं सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ कि इमेज पोल क्या होता है। इमेज पोल में आप कोई भी इमेज अपनी कम्युनिटी टैब में पोस्ट कर सकते हैं, उस पर लोग पोल देंगे, जैसे vote poll होता है, ठीक है, उसी तरीके से इमेज पोल भी होता है। उसमें इमेजेस के साथ आप लोगों की राय ले सकते हैं, ठीक है। आप अपनी इमेज को उसमें पोस्ट करेंगे या आप किसी भी जो आपने नेक्स्ट वीडियो बनानी है उस टॉपिक से रिलेटेड आप लोगों की राय ले सकते हैं कि आप किस टॉपिक पर वीडियो बनाएं। तो आप तीन चार ऑप्शन उसमें डाल सकते हैं इमेजेस के साथ और लोग आपको बता सकते हैं, जिससे आपको आसानी होगी अपनी अगली वीडियो बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप किस तरीके से अपने youtube चैनल के कम्युनिटी टैब में इमेज पोल कर सकते हैं। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे हमें सबसे पहले youtube एप्लीकेशन के अंदर जाना है और इसमें हमें अपने चैनल से लॉगिन कर लेना है। ऊपर जाएंगे राइट कॉर्नर में, ऊपर टॉप राइट कॉर्नर में आपको अपने चैनल का आइकन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करके आप your channel के अंदर आ जाएंगे। Your channel पे क्लिक करने के बाद आप ऊपर से स्क्रॉल करेंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पे होम, वीडियोस, प्लेलिस्ट, कम्युनिटी। तो हम कम्युनिटी के ऊपर आ जाएंगे। तो यहाँ पे हम जैसे ही आएंगे तो हमारे सामने यहाँ पे एक बॉक्स आ जाता है व्हाट्स ऑन your mind. हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इस पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे आपको दिखा रहा है दो ऑप्शन, पोल और इमेजेस का। तो हमें पोल करना है तो हमें सिंपल इस पोल वाले पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐड पोल ऑप्शंस, यहाँ पे इमेज और टेक्स्ट। आप इमेज से पोल करना चाहते हैं या टेक्स्ट के ज़रिए पोल करना चाहते हैं। टेक्स्ट में तो आप सिर्फ लिख सकते हैं और पोल पोलिंग मांग सकते हैं, ठीक है। इमेजेस में आप इमेजेस डाल सकते हैं। तो मैं आज आपको इमेजेस पोल वाला डाल के दिखा रहा हूँ कि इमेज पोल आप कैसे कर सकते हैं अपने कम्युनिटी टैब से। तो यहाँ पे हमें सिंपल क्या करना है, इमेज पे क्लिक करना है और अपनी गैलरी में से जो इमेज हम डालना चाहते हैं वो हमें सिलेक्ट कर लेनी है। तो मैं यहाँ पे इमेज पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। इस तरीके से आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अब आप कितनी इमेज डालना चाहते हैं। यहाँ पे दो दिखा रहा है, ठीक है, ऑप्शन वन ऑप्शन टू। अगर आप और डालना चाहते हैं तो यहाँ पे ऐड ऑप्शन कर सकते हैं। तो दो और आ गई, तीन चार, इस तरीके से आप जितनी चाहें यहाँ पे आप ऐड ऑप्शन कर देंगे।
यहाँ पे चार डाल सकते हैं अभी मैक्सिमम। तो यहाँ पे आप इतनी डाल सकते हैं, मैं अभी सिर्फ आपको दो डाल के दिखाऊंगा, ठीक है। ऊपर यहाँ पे आप देख सकते हैं जहाँ पब्लिक लिखा है राइट साइड में, यहाँ पब्लिक पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप अपनी ये इमेज पोल जो है वो चैनल मेंबर से लेना चाहते हैं, ठीक है, सिल्वर वाले मेंबर से लेना चाहते हैं, गोल्ड मेंबर से, डायमंड मेंबर से, या फिर आप पब्लिक रखना चाहते हैं तो हम इसे पब्लिक रखेंगे कि कोई भी हमारे इस पोस्ट को पढ़ के पोल कर सकता है। उसके बाद आपको यहाँ पे टाइम घड़ी दिख रही होगी, इसी के बाद पब्लिक के बाद यहाँ पे घड़ी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने पोस्ट को शेड्यूल कर सकते हैं इस इमेज वाले को, ठीक है। यहाँ पे आप डेट चेंज कर सकते हैं इस एरो पे क्लिक करके, यहाँ से आप डेट सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ से आप टाइम सेलेक्ट कर सकते हैं किस टाइम करना है यहाँ पे, ठीक है। बैक आ जाएंगे और उसके बाद आपको यहाँ पे एक और डमरू सा दिखाई देगा, वहाँ पे एक्सपायरी आती है इसकी कि अपने पोस्ट को आप एक्सपायरी करना चाहते हैं, मतलब आप 24 घंटे के बाद अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो 24 घंटे के बाद आपका ये इमेज पोल अपने आप डिसअपेयर हो जाएगा, अपने आप गायब हो जाएगा, हट जाएगा आपके कम्युनिटी टैब में से। अगर आप नन पे रखेंगे तो ये हमेशा रहेगा, ठीक है। बैक कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे इमेज सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। इमेज मैं डाल देता हूँ दो, ठीक है, कोई भी इमेज डाल सकते हैं आप किसी भी तरीके की। तो मैं यहाँ पे दो इमेज कोई भी इन पे क्लिक करके मैं इस पे क्लिक करूँगा जैसे ही ऑप्शन वन पे, तो ये मुझे गैलरी में ले जाएगा और वहाँ से सिलेक्ट करके मैं इमेज डाल लेता हूँ जल्दी से। जैसे मैंने एक इमेज ये डाल ली, अब एक ऑप्शन टू पे क्लिक करके उसकी इमेज भी डाल लेता हूँ। तो ये दूसरी इमेज भी यहाँ पे आ गई। आप देख सकते हैं यहाँ पे आप एडिट कर सकते हैं इन पे, जो ये पेंसिल का आइकन है इस पर क्लिक करेंगे तो हम यहाँ से एडिट कर सकते हैं, इन्हें स्क्वायर में रखना है हमें, ठीक है, छोटा बड़ा काट सकते हैं इन्हें। उसके बाद सेव कर देंगे, स्क्वायर में ऑटोमेटिक काट लेता है वैसे तो ये। यहाँ पे हम लिख सकते हैं, हम पिक्चर्स के बारे में लिख सकते हैं, आपको कौन सी कौन सी फ़ोटो ज़्यादा अच्छी लगी, ठीक है। इस तरीके से हम पोल ले सकते हैं इन दोनों में से कौन सी फ़ोटो आपको ज़्यादा अच्छी लगी। ये तो मैं आपको सिखाने के लिए कर रहा हूँ सिर्फ, ठीक है। और जैसे ही आप पोस्ट पे क्लिक करेंगे तो ये पोस्ट हो जाएगा हमारा, जो ये वाला पोस्ट बना है जो इमेज पोल का। जैसे मैं इस पर यहाँ पे पोस्ट पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से ये पोस्ट आ गया मेरा इमेज के साथ। तो यहाँ पे किसी को भी पोल करना होगा तो वो इस पर क्लिक कर देगा, ठीक है। इस तरीके से आप इमेज पोल कर सकते हैं। मैं इसको हटा देता हूँ। तो इस तरीके से आप अपने कम्युनिटी टैब के अंदर इमेज पोल करना सीख सकते हैं बहुत ही आसानी से।
तो फ्रेंड्स, अब आप अच्छे से सीख गए होंगे कि आप किस तरीके से अपने youtube चैनल के अंदर कम्युनिटी टैब जो है आपका, उसके अंदर आप इमेज पोल कर सकते हैं और लोगों की राय ले सकते हैं, जिससे आपके चैनल को ग्रो होने में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प आपको मिलती है। अगर फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.